प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala. पिछले हफ्ते एक भी संदेश नहीं भेज सका, माफी चाहता हूँ। एक बात जो बार बार दिल में आती है और जो कई बार पिछले वर्ष मैंने संदेशों में कही, उसी पर आज फिर से मनन करना चाहता हूँ। विषय है व्यक्तिगत संबंध परमेश्वर के साथ। इन दिनों कई कलीसियाओं में वचन बांटने का अवसर प्रभु दे रहा है और हर जगह इसी बात पर पवित्र आत्मा बोल रही है। परमेश्वर का वचन बार बार कहता है कि मैं एक व्यक्तिगत परमेश्वर हूँ, तू मेरा बेटा है, तू मेरी बेटी है। मनुष्य और परमेश्वर का संबंध कई मायनों में मनुष्य और मनुष्य के संबंध जैसा ही है। इस संबंध के तीन मायनों के बारे में आज मनन करेंगे हम। पहला है कनेक्शन, दूसरा है कम्युनिकेशन, तीसरा है कम्युनियन। कनेक्शन यानी संबंध बनाना या किसी रिश्ते को शुरू करना। मनुष्य के पहले पाप के कारण जो आदम ने किया था, हमारा संबंध परमेश्वर से टूट गया था। उसके पुत्र यीशु मसीह के मारे जाने के द्वारा उस संबंध को फिर से जोड़ने की जतन की है उसने। जब हम प्रभु यीशु मसीह को अपना व्यक्तिगत उद्धारकर्ता मानते हैं, उस पर विश्वास लाते हैं, तो ये संबंध फिर से जुड़ जाता है। परमेश्वर की पवित्र आत्मा हमें वास करने लगती है। लेकिन कई बार हमें इस संबंध का बोध नहीं रहता। अपने सांसारिक जीवन में जब हम मशगूल हो जाते हैं, हम भूल जाते हैं कि पवित्र आत्मा हम में वास करती है। जब हमारा शारीरिक मनुष्य हमारे आत्मिक मनुष्य के ऊपर हावी होने लगता है, तब ये कम, ये कनेक्शन कमजोर पड़ जाता है। हम भूल से जाते हैं कि पवित्र आत्मा हम में वास करती है। दूसरा है कम्युनिकेशन, विचार विनिमय या संचार प्रक्रिया, एक दूसरे से बातचीत करना। अगर हम परमेश्वर के साथ एक व्यक्तिगत संबंध चाहते हैं तो उसके साथ संचार प्रक्रिया को दुरुस्त रखें, अपनी बात उससे कहें और उसकी बात सुनने का भी वक्त निकालें। प्रार्थना और दुआ में जब हम अपनी बात उस तक पहुंचाते हैं तो वचन मनन के द्वारा हम उसकी आवाज को सुनते हैं। उसके सामने बस चुपचाप बैठने के द्वारा हम उसकी आवाज को सुनते हैं। अपनी अंतरात्मा की आवाज को कान देने के द्वारा हम उसकी आवाज को सुनते हैं। प्रकृति की मनोरमता और सौंदर्य हमसे बोलती है, उसे सुने। हमारे जीवन की परिस्थितियाँ हमसे कुछ कहना चाहती है, उस पर ध्यान दें। हम अपनी बात कहते हैं, उसकी सुनते नहीं।
संचार प्रक्रिया में बात कहना और बात सुनना दोनों बहुत ज़रूरी है। आदान प्रदान चलता रहे आपके और आपके उस संबंधी के बीच में जिसके साथ आपका व्यक्तिगत संबंध है। परमेश्वर फिर से कहता है, मेरा तेरे साथ एक संबंध है, एक रिश्ता है। तीसरी बात है कम्युनियन, यानी संगति, साथ रहना, साथ वक्त बिताना, उसे अपने जीवन का अंग मानना। प्रभु यीशु कहते हैं, एबाइड इन मी, मुझमें बने रहो, मैं सच्ची दाखलता हूँ और तुम डालियाँ। जब तक डालियाँ दाखलता में बसी रहती है, फल लाती है। प्रभु यीशु कहना चाहते हैं कि उसके बिना हम कुछ नहीं कर सकते, जैसे डालियाँ दाखलता के बिना कुछ नहीं कर सकती, जिंदा नहीं रह सकती। हम अपने आप से कोशिश करते हैं कि एक पवित्र जीवन जी लें, अच्छे काम करें, अच्छाई में चलें, लेकिन सच्चाई ये है कि हमारे will power में इतना जोर नहीं है कि हम बुराई पर जीत हासिल कर सकें। हमें मदद की ज़रूरत है, एक सहायक की ज़रूरत है, और सहायता के लिए उसने अपनी आत्मा को हमारे साथ दिया है। जैसे डाली और दा-, दाखलता का संबंध है, संगति है, वैसा ही एक संबंध, वैसी ही एक संगति होनी चाहिए मेरे और मेरे परमेश्वर के बीच, आपके और आपके परमेश्वर के बीच। प्रियो, याद रखें, हमारा कनेक्शन, हमारा कम्युनिकेशन, हमारा कम्युनियन। आमीन, आमीन, आमीन।